अक्षय की Court कचहरी पर based film Jolly L L B two खुद कानूनी पचड़े में फंसी हुई है। Bombay High court ने Jolly L L B two को रिलीज करने के लिए फिल्म पर कैंची चलाने का आदेश दिया है। Bombay High court की Aurangabad बेंच ने सोमवार को कहा कि चार Scene हटाने के बाद ही ये फिल्म रिलीज हो सकती है। Film Jolly L L B two के खिलाफ नांदेड़ के वकील अजय कुमार वाघमारे ने हाई Court में पिटिशन फाइल की थी, जिसमें कहा गया था कि फिल्म में इंडियन लीगल प्रोफेशन और जुडिशियल सिस्टम को इस तरह से पेश करने की कोशिश की गई है जिस पर लोग हंसेंगे। अजय वाघमारे की पिटिशन पर संज्ञान लेते हुए हाई Court ने फिल्म के विवादित कंटेंट को रिव्यू करने के लिए एक कमेटी बनाई थी। कमेटी के रिव्यू के बाद फिल्म के कई सीन्स को वकीलों और Court की छवि खराब करने वाला और अदालत की अवमानना करने वाला करार दिया, जिसके बाद हाई Court ने फिल्म से चार Scene हटाने का आदेश जारी किया है। Jolly L L B two के खिलाफ Bombay High court के अलावा जयपुर Court में भी मामला दर्ज है। जयपुर Court ने फिल्म के ट्रेलर में वकीलों के लिए अशोभनीय टिप्पणी करने के मामले में अक्षय और फिल्म के डायरेक्टर सुभाष कपूर को समन जारी कर दस मार्च तक तलब किया है। गौरतलब है कि फिल्म सेंसर बोर्ड से पास हो चुकी है, लेकिन इसके बाद भी लगातार विवादों में फंसी हुई है। N M F news की रिपोर्ट।